नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है shivay astrologer में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमारी जन्म कुंडली का सप्तमेश यानी कि जो विवाह का कारक ग्रह है या जो सप्तम भाव है वो कहीं ना कहीं अशुभ हो जाए या फिर उसको जो है कोई ना कोई अशुभ ग्रह जो है वो उस पर दृष्टि डाल दे तो हमारा जो विवाह डिले होगा या फिर जो है वो विवाह होके टूट के सेकंड मैरिज में जाएगा। तो इस चीज़ का जो है यानी ये जो हमारी जन्म कुंडली में इस तरह की जो घटना होगी उसको हम किस तरह से आंकलन लगाएंगे, क्योंकि ये जो प्रश्न है इसका हम आंकलन लगा सकते हैं, एकदम सटीक नहीं बता सकते, क्योंकि सटीक इसलिए नहीं बता सकते क्योंकि सामने वाले की जब कुंडली होगी तभी हमें ज़्यादा से ज़्यादा पता चलता है, क्योंकि जब दो कुंडलियों में एक जैसे परिणाम होंगे तब इसका आंकलन ज़्यादा से ज़्यादा पता चलेगा। लेकिन फिर भी हम इसमें आंकलन लगाने की कोशिश करते हैं। तो आपको जो है वो मैं सारे स्टेप्स बताता हूँ, तो आप मेरा ये जो यूट्यूब चैनल है इसको सब्सक्राइब करें और जो आंकलन लगाने का जो तरीका है, किस तरह से हमने कौन-कौन से स्टेप्स फॉलो किए हैं उनको आप देखिए। सबसे महत्वपूर्ण है इसमें लग्न कुंडली, नवमांश कुंडली और ग्रहों के नक्षत्र और आपके sarvashtakvarg, binastkvarg और आपका shadhbal. तो आइए इन सब विषयों पे चर्चा करते हैं। तो आपके सामने ये जो जन्म कुंडली है ये मीन लग्न की जन्म कुंडली है। मीन लग्न के जो मालिक हैं वो गुरु हैं और गुरु जो है वो जन्म कुंडली के अंदर सप्तम घर में बैठ गए, यानी कि केंद्र में बैठ गए, लेकिन गुरु जो है वो अकेला है। और जब गुरु अकेला होता है तो जीव हानि करता है, यानी कि जहां पे अकेला बैठ जाता है उस घर की कहीं ना कहीं हानि करता है, उस घर को सोख लेता है। अब वो इस घर की हानि किस तरह से कर सकता है, या तो वो विवाह को खराब कर दे या आपका जो बिजनेस कम्युनिकेशन है या व्यापार है उसको खराब कर दे। इन सब चीज़ों में आपको नुकसान दे सकता है या फिर एक्सीडेंट या चोट के भी योग बना सकता है। अब यहाँ पे हमें देखना है कि गुरु जो है वो आ रहा है सप्तम घर में, लेकिन उसके ऊपर विवाह का जो योग कारक ग्रह जो, जो नेचुरल सिग्निफिकेटर है शुक्र, वो उच्च का हो रहा है। इसका मतलब क्या है कि मालव्य नाम का पंच महापुरुष योग बन रहा है जन्म कुंडली में। तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण एक अच्छा योग है। तो शुक्र यहाँ पे बहुत मजबूत है। शुक्र जन्म कुंडली में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे वो 26 डिग्री का रेवती नक्षत्र में है। रेवती जो है वो आपका बुध का नक्षत्र है और बुध जो है वो 12वें घर में बैठा है कुंभ राशि के अंदर, यानी कि सप्तमेश जो है जन्म कुंडली का 12वें घर में है, तो जिम्मेदारियों में आ गया है, विवाह में डिले करने के योग में आ गया, यानी 12वें घर में चला गया। तो जातक क्या करेगा, पहले सेटलमेंट करने की कोशिश करेगा, पहले सोचेगा कि भाई मैं पहले कुछ प्रॉपर्टी या कुछ इस तरह की चीज़ें बना लूँ या कुछ अपने को सेटल कर लूँ जिससे कि मैं वैवाहिक जीवन के सुख जो हैं वो भोग सकूँ। यानी कि जैसे कई लोग कहते हैं ना भाई पहले नौकरी लग जाते हैं, अच्छा व्यापार सेटल कर लेते हैं, अच्छा कुछ इनकम बैंक बैलेंस बना लेते हैं, गाड़ी वाड़ी लाते हैं, उसके बाद करते हैं। तो ये जो थ्योरी है ये आ जाती है 12वें घर में जाने से। और बुध जो है वो जन्म कुंडली का नवमांश में छठे घर में जा रहा है, तो नौकरी का घर है, सूर्य के साथ है, तो पढ़ाई बुध आदित्य योग बन रहा है। तो इसका मतलब है कि उसका यहाँ पे इस तरह का योग बहुत ही मजबूत हो रहा है। बुध सूर्य के साथ है, शनि के साथ भी है। यहाँ पे हमें देखना है कि जो शनि है जन्म कुंडली में जीरो डिग्री मंगल के धनिष्ठा नक्षत्र में है, सूर्य जो है वो तेईस डिग्री पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में है। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे जो है वो शनि और सूर्य का यहाँ पे पितृदोष टाइप का श्रापित दोष कहें, ऐसा कोई योग नहीं बन रहा है। इसलिए जातक सिर्फ अपने जो जिम्मेदारियां हैं, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी हैं, उनके लिए डिले करेगा और कोई बड़ा प्रोग्राम यहाँ पे नहीं होता नजर आ रहा। अब ये डिले करेगा या फिर शादी होके टूट जाएगी, उस पर हमारा जो है वो विशेष चर्चा चल रही है। तो शुक्र जो है वो मजबूती से यहाँ पे सप्तम घर को देख रहा है, तो जातक को लाभ दे रहा है कि भाई शादी तो होगी और कराएगा, अच्छी कराने की कोशिश करेगा। लेकिन जो गुरु है वो यहाँ पे दुस्वभावी राशि में है, दो मैरिज दिखाता है, या फिर पहली मैरिज डिले हो जाए, या पहला कोई रिलेशन या सगाई हो जो सगाई तक पहुंच के टूट जाए, इस तरह का योग बनेगा। और इस गुरु के ऊपर जो है जन्म कुंडली के नवमेश, यानी कि जन्म कुंडली का नवमेश है मंगल और धनेश है यहाँ पे, तो धनेश भी है तो अच्छा है, परिवार वृद्धि का भाव है। और जो मंगल है वो विवाह के लिए देखा जाए तो एक तरह से थोड़ा सा अशुभ ग्रह माना जाता है, जैसे मांगलिक दोषों को क्रिएट करता है। तो ये जातक मांगलिक है, चतुर्थ घर का मांगलिक है और नवमांश से भी मांगलिक है, यानी कि डबल मांगलिक हो गया। और अगर हम गुरु को देखेंगे तो गुरु जो है वो यहाँ पे भाव वर्गोत्तम है और वो भी यहाँ पे देखा जाए तो नवमांश में भी अकेला बैठा सप्तम घर में और द्विस्वभावीय राशि में है दोनों जगह। इसका तात्पर्य क्या है, दो विवाह या दो रिलेशन या पहली शादी टूट के दूसरी शादी हो जाए, इस तरह का योग बन रहा है। तो हम यहाँ पे जो निष्कर्ष निकालेंगे कि भाई गुरु डिले मैरिज करवाएगा या तलाक करा के दूसरी शादी कराएगा, तो जो मंगल की दृष्टि है गुरु के ऊपर और गुरु नवमेश है, तो यानी कि सेकंड मैरिज के योग बना रहा है, हम ये कह सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जो केतु है, जो यहाँ पे तीसरे घर में बैठा है, पड़ोसी के घर में बैठा है, हमारा जो कम्युनिकेशन है उसके घर में बैठा है, छोटे भाई बहनों के घर में बैठा है, पराक्रम के घर में बैठा है, तो वो केतु यहाँ पे जो है वो पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी और पांचवी, पांचवी दृष्टि से इस द्विस्वभाव गुरु को देखता है, तो क्या करता है कि कहीं ना कहीं पहला विवाह डिले करे या फिर पहला विवाह नहीं हो, यानी कि ये हम कह सकते हैं कि जातक की लेट मैरिज के योग बना सकता है। जैसे जातक की अगर हम अपने हिंदू संस्कृति के अंदर देखते हैं तो जैसे हर क्षेत्र के रीति रिवाज होते हैं, तो जैसे कि मान लीजिए कि हिंदू संस्कृति के अनुकूल देखते हैं तो 25 से 26 27 साल के मध्य में आयु में शादी हो जाती है। लेकिन इस जातक के लिए हम ये कह सकते हैं कि जातक का 30 वर्ष या इकतीसवें वर्ष में भी शादी के योग बन सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे मंगल की, नवमेश मंगल की दृष्टि है जो जातक को सेकंड मैरिज की तरफ ले जाती है। लेकिन यहाँ पे जो गुरु है वो जातक को यहाँ पे अपनी पंचम दृष्टि से देख रहा है, तो पहली विवाह के अंदर तकलीफें आएगी, डिले आएगा, या फिर ये कहेंगे उसका सगाई होके टूट सकती है, क्योंकि केतु क्या है, एक तरह से देखा जाए तो क्रैक करने को दिखाता है। तो यहाँ पे पहली सगाई को तोड़ के उसका जो है वो रिलेशन तोड़ देगा, या तो लव कोई अफेयर चल रहा है तो उसको तोड़ देगा। तो यहाँ पे डिले करने की कोशिश करेगा। और बुध जो है वो सेटलमेंट में बारहवें घर में बैठा है, तो जातक अपने आप ही डिले करेगा कि भाई नहीं मुझे कुछ बनना है, मैं कुछ प्रॉपर्टी खरीद लूँ या कोई अच्छी नौकरी प्राप्त कर लूँ, जिससे कि और अच्छी नौकरी, जिससे कुछ बैंक बैलेंस बनाऊँ और उसके बाद जो है विवाह करूँ। अगर हम नवमांश में जाते हैं तो शुक्र जो है नवमांश के अंदर जो है वो तीसरे घर में आया है और कुंभ राशि में है, शनि की राशि मित्र राशि में है, तो यहाँ पे ठीक है, अच्छा है, कोई बुरा नहीं है और अच्छी रिजल्ट भी देगा। यहाँ पे जो जन्म कुंडली के अंदर अगर हम देखेंगे तो शनि जो है वो यहाँ पे स्वराशि का है और नवमांश में उच्च का है, तो इसका मतलब है लाभ घर को दे सकता है। तो शनि जैसे ग्रह भी यहाँ पे विवाह के योग में है कि विवाह करवा सकते हैं, प्राप्ति के घर में बैठे हैं। यहाँ पे जो मेन जो पॉइंट हम देख रहे हैं कि विवाह डिले होगा या तलाक होगा, तो गुरु यहाँ पे जो है वो वर्गोत्तम है और मंगल भी वर्गोत्तम है, भाव वर्गोत्तम है, राशि वर्गोत्तम नहीं है। तो इसका मतलब है कि हमें यहाँ पे जो डिले आएगा, हम यहाँ कह सकते हैं कि डिले आएगा। अब इसका एक और महत्वपूर्ण चीज़ है कि इसको हम आगे लेके चलते हैं कि जो गुरु है जन्म कुंडली का वो चंद्रमा के हस्ता नक्षत्र में है, यानी कि चंद्रमा के नक्षत्र में है। तो यहाँ के हम देख सकते हैं कि चंद्रमा जन्म कुंडली का पंचमेश है, तो प्रेम संबंधों को दिखाता है। साथ में यहाँ पे चंद्रमा छठे घर में बैठा है, तो इसका मतलब क्या है कि जातक प्रेम संबंधों में तो आएगा, प्रेम संबंध तो होंगे, परंतु क्या होगा कि जातक का यहाँ पे प्रेम संबंध फेल हो जाएगा, क्योंकि छठे घर में चंद्रमा चला गया है। दूसरा क्या होगा कि वो प्रेम संबंधों के चक्कर में कि भाई किसी से प्रेम करता है तो वो घर वालों को भाई शादी अभी नहीं करूंगा, डिले करूंगा, ऐसे कर करके वो समय जो है वो नष्ट करने की कोशिश करेगा। यहाँ पे नवमांश कुंडली में अगर हम चंद्रमा को देखते हैं तो दसवें घर में आता है, जो दिखाता है कि भाई जातक अपने आप ही अपने रिजल्टों को काटेगा, क्योंकि ग्यारहवें का बारहवां है, अपने आप ही रिजल्टों को काटेगा और कहीं ना कहीं उसमें डिले कराएगा। तो यहाँ पे डिले के योग बन रहे हैं। तो इसके बाद जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है कि जो गुरु है जन्म कुंडली में वो विपत तारा में बैठा है और मंगल जो है वो ऑब्स्टेकल यानी कि प्रत्यक्ष तारा में बैठा है। तो इसका मतलब क्या है कि मंगल जो है वो ऑब्स्टेकल पैदा करेगा अपनी चतुर्थ दृष्टि से सप्तम घर में। फिर हम क्या करेंगे कि इसको हम जो है स्ट्रेंथ में देखेंगे। देखिए जातक को जो सप्तम घर है उसका मालिक है बुध, और बुध जो है उसकी क्या पोजीशन है, क्या स्ट्रेंथ है। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो बुध 105 परसेंटेज पावर लेके बैठा है और गुरु जो है वो 110 परसेंटेज पावर। तो बुध जो है वो सप्तमेश है, उसके ऊपर से ये जो गुरु है वो रिजल्ट देगा। बुध चाहता है कि भाई जल्दी शादी हो या शादी हो, लेकिन गुरु कहता है कि नहीं, या तो दो मैरिज होगी या फिर डिले मैरिज होगी। तो यहाँ पे गुरु के परिणाम तीव्र गति से हैं। उसके ऊपर मंगल जो है वो 119 परसेंटेज डिग्री से, यानी कि हम कह सकते हैं कि जो देख रहा है तो कह रहा है कि बुध के रिजल्टों को काट रहे हैं, यानी कि जो सप्तमेश है, जो कुंडली का सप्तमेश है उसके परिणामों को कहीं ना कहीं काट रहा है। लेकिन जो आपका शुक्र है वो सबसे ज़्यादा पावरफुल है, तो शुक्र कह रहा है कि शादी तो होगी, तो इस जातक की शादी तो होगी। लेकिन गुरु और मंगल की थ्योरी जो सप्तमेश बुध के ऊपर से निकल रही है, तो वो वहां पे डिले के मैरिज के योग बना रही है। पहला मैरिज टूटे इस तरह का योग नहीं है, क्योंकि यहाँ पे बुध भी तो मजबूत है, अशुभ नहीं हो रहा है, और शनि भी जो है वो यहाँ पे राजयोग कारक हो रहा है लगन में और आपके नवमांश कुंडली में, तो यहाँ पे हमें लाभ के योग मिल रहे हैं। अब उसके बाद हमें सबसे महत्वपूर्ण देखना है sarvashtakvarg. ये बहुत सारे डाउट्स और क्लियर कर देता है, सारी की सारी जो हमारी जो समझने की जो संभावनाएं हैं उनको क्लियर करता है। देखिए सप्तम घर में जो पॉइंट आ रहे हैं वो आ रहे हैं चॉइस, ना हम कह सकते हैं कि बहुत अच्छे हैं और ना कह सकते हैं कि बहुत बुरे हैं। चौबीस पॉइंट एक तरह से सीमा रेखा है, तो ये कह सकते हैं कि यहाँ पे चौबीस पॉइंट आना और प्रेम संबंधों में पांचवें घर में इकतीस पॉइंट आना और आपके नवें घर सेकंड मैरिज में छब्बीस पॉइंट आना, तो ये दिखाता है कि यहाँ पे जातक की, यहाँ पे अगर हम कहते हैं कि बहुत ज़्यादा पॉइंट, अगर यहाँ पे मान लीजिए कि तीस पॉइंट से ज़्यादा होते तो हम कहते हैं कि पहली शादी टूट के सेकंड मैरिज की तरफ ही जाता। लेकिन यहाँ पे सेकंड मैरिज भी क्या है, इस सप्तम घर यानी फर्स्ट मैरिज को खींच नहीं रही है अपनी तरफ, क्योंकि इनमें ज़्यादा फर्क नहीं है, दो डिग्री दो पॉइंट का फर्क है। और यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो जो पंचम घर है, प्रेम संबंध जरूर मजबूत रहे, तो प्रेम संबंधों के चक्कर में जातक डिले कर सकता है यहाँ पे, यानी कि वो डिले करे कि भाई उसकी पहली मैरिज की जो आयु है वो निकल जाए और सेकंड मैरिज के समय में यानी कि जब जातक की तीस इकतीस वर्ष की आयु हो तो जब वो नौकरी वोकरी कुछ अच्छा लग जाए तो शादी कर ले। तो यहाँ पे ये पूर्ण रूप से अगर यहाँ पे चौंतीस पॉइंट होते तो ये कहता है कि भाई नवमेश यहाँ पे खींच रहा है तो पहली शादी होके और झट से दूसरी शादी हो जाती है, यानी टूट के दूसरी हो जाती है। लेकिन यहाँ पे खींच नहीं पा रहा है तो यहाँ के पहली शादी में डिले होगा। यहाँ पे ये आपके लिए समझने का सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है। जब हमने शुक्र को देखा तो बहुत पावरफुल था, लग्न में बैठा था, लेकिन पॉइंट तेईस हैं, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि sarvashtakvarg में इस भाव में बैठा हुआ शुक्र कोई बल नहीं दे रहा है इस भाव को कि वो यहाँ पे देख के जो है वो शादी करा दे। तो हम यहाँ पे इस शुक्र के पावर को भी जो है वो कमजोर समझ के यही कहेंगे कि यहाँ पे जो है वो फर्स्ट मैरिज में डिले आएगा, यानी कि जब तक कि पहली मैरिज टूटेगी नहीं। इसको और आगे ले चलते हैं, यहाँ पे हम sarvashtakvarg में जाते हैं तो सबसे पहले सप्तमेश के sarvashtakvarg में जाते हैं तो बुध है सप्तमेश, तो यहाँ पे sarvashtakvarg में पॉइंट बनते हैं तीन, जो हम कह सकते हैं कि थोड़े से कम है, यानी कि एक तरह से सीमा रेखा पे है, तो यहाँ पे ये पॉइंट कट रहे हैं। अब सप्तमेश जो बारहवें घर में बैठा है वहां पे पॉइंट बना रहा है चार। अगर यहाँ पे दो पॉइंट बनाता तो जातक जो है वो ये नहीं सोचता कि मुझे सेटलमेंट करना है या नहीं करना है, वो फिर सोचता कि भाई मेरे पिता के पास अच्छा कुछ है, मैं नौकरी कर रहा हूँ, जो कर रहा हूँ अच्छा है, आगे और करता रहूँगा, तो ये सोच के वो शादी कर लेता। लेकिन यहाँ पे पॉइंट चार हैं तो वो ज़्यादा से ज़्यादा समझदार और जिम्मेदार और सेटल्ड होने की कोशिश ज़्यादा करेगा।
ये आपका यहाँ पे समझने का पॉइंट है। उसके बाद क्या है यहाँ पे कि हम देखेंगे शुक्र को, शुक्र के क्योंकि ये नेचुरल कारक ग्रह है तो शुक्र शादी के लिए तत्पर है, चार पॉइंट दिखा रहा है, वैवाहिक जीवन को बहुत अच्छा कर रहा है, मालव्य योग बना रहा है। तो जो इसने जो लकीर खींची है मालव्य योग की, भाई तुम्हारा जीवन वैवाहिक तौर पे समृद्ध हो, जहां पे चार पॉइंट देके बैठा है तो उसके वैवाहिक जीवन में तलाक नहीं करने देगा। और यहाँ पे तीन पॉइंट है, जैसे हमने बुध को आंकलन किया, जहां पे बैठा है तीन पॉइंट है, इसका मतलब पावर नहीं दे पा रहा है कि शादी करा के और नष्ट कर दे। तो ये कह रहा है भाई देर आएगा दुरुस्त आएगा। तो यहाँ पे इस तरह के पॉइंट चार मिल रहे हैं तो हमें लाभ हो रहा है। अब हमें आगे क्या देखना है कि यहाँ पे जो गुरु है, तो गुरु शादी के लिए तत्पर बैठा है कि मैं पांच पॉइंट लेके शादी कराए और अभी कराए, लेकिन क्या हो रहा है कि जो मंगल है जो यहाँ पे दृष्टि डाल रहा है वो पांच पॉइंट से दृष्टि डाल रहा है और दो पॉइंट यानी कि हम ये कह सकते हैं कि सप्तम भाव पे उसकी जो चौथी दृष्टि है दो पॉइंट की है। तो यहाँ से हम कहेंगे कि भाई ये जो दृष्टि डाल रहा है वो कह रहा है कि भाई तुम्हें डिले मैरिज, मैरिज में तनाव, तकलीफ, ये सब करने के लिए मंगल तत्पर है। तो जन्म कुंडली में शुक्र, बुध और गुरु और मंगल के संयोगों को देखते हुए हम अपने अनुभव और एक्सपीरियंस को लगाते हुए हम ये कहेंगे कि जातक का जो है वो विवाह हुआ नहीं है, डिले होगा, देरी से होगा, लेकिन अच्छा होगा। अब कब हो सकता है? तो देखिए सप्तम घर के त्रिकोण के ऊपर गुरु का गोचर होता है तो विवाह के योग बनते हैं। जैसे यहाँ पे दो, छः और दस, तो यहाँ पे जब गुरु का गोचर हुआ है यानी कि पिछले साल के अंदर, तो यहाँ पे विवाह के योग कुछ बने होंगे, या जैसे सगाई हो जाना, कोई रिलेशन होना, कोई बात अच्छी चलना, ये हो सकते हैं। लेकिन अभी उम्र जातक की कम है तो शादी के योग नहीं बने। अब जब गुरु लगन के ऊपर गोचर करेगा, यानी शुक्र के ऊपर गोचर करेगा मीन राशि में, तब जातक के शादी के योग बनेंगे। यानी कि हम ये कह सकते हैं अभी इसे जो है वो 2023 के अंत तक या फिर 2023 के बाद जब चौबीस, दो हज़ार तेईस का, सॉरी, 2022 के अंत तक या फिर 2023 का जब अप्रैल मार्च तक का महीना चलेगा तब जातक के शादी के योग बन जाएंगे। तो यानी कि 2022 के अंत में और 2023 के आपके पहले चार महीनों के लगभग इस व्यक्ति के शादी के योग बनेंगे। उस समय कौन सी दशा चलेगी उसको हम देख लेते हैं। तो जातक को मंगल की दशा चल रही है, मंगल यहाँ पे एक्टिव है तो यहाँ पे डिले कर रहा है। अब मंगल के अंदर जब जातक को ये शनि आएगा 2022 मार्च से लेकर 2023 अप्रैल तक, तो हमने देखा कि शनि जन्म कुंडली में जिम्मेदारी के घर में, बारहवें घर में, सैया सुख के घर में बैठा है, सेटलमेंट के घर में बैठा है और अपनी स्वराशि का बैठा है जन्म घर, और जन्म कुंडली का प्राप्ति घर का मालिक है और नवमांश में उच्च का हो रहा है लाभ घर में। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पे, और नवमांश में भी परिवार वृद्धि का मालिक है, तो हम यहाँ पे कहेंगे कि ये जातक को शनि जो है वो अपनी दशा अंतर्दशा में विवाह करा सकता है और उस समय जो गोचर में गुरु भी होगा वो मीन राशि में गोचर कर जाएगा, यानी 2022 के अंत तक। तो हम कहेंगे कि यहाँ पे हमें जातक की पारिवारिक वृद्धि को लाभ दे रहा है। तो हमने shadhbal के द्वारा, गोचर के द्वारा sarvashtakvarg, binastkvarg और तारों के द्वारा हमने यहाँ पे इस तरह का आंकलन निकाला है। तो ये यहाँ पे इस तरह की घटना हो सकती। तो आप भी अपनी जन्म कुंडली में, अपने रिलेटिव की जन्म कुंडली में इस तरह से फलादेश को समझे। ऐसे ही नहीं है कि उल जुलूल जन्म कुंडली को देखा, हाँ भाई ऐसा हो जाएगा, भाई तुम्हारे तो डिले आ रहा है, ये सब करने की जरूरत नहीं है। समय का वेट करिए, सबसे बड़ा जो उपाय है वो है। दूसरा है, आपको कुछ उपाय करने हैं तो गुरु अगर डिले कर रहा है, उसमें मंगल डिले कर रहा है, केतु डिले कर रहा है, तो इनके उपाय करें। यहाँ पे ऐसे ही नहीं कि गुरु के ऊपर कूद जाए। जो लाभ दे रहा है, शनि दे रहा है, शनि का रत्न पहनो, विवाह करा देगा, क्योंकि शनि जो है विवाह के योग में बैठा है। और जिस समय शनि की अंतर्दशा चलेगी उसी समय गोचर ऐसा हो रहा है, जैसे मैंने पिछले वीडियो में बताया कि जिस ग्रहों की दशा चली उस समय गोचर ऐसे हुए कि उनको अशुभ परिणाम मिले। अब ये जो वीडियो है इसके अंदर जब हम देख रहे हैं कि मंगल में जब शनि आ रहा है, दोनों अच्छे ग्रह नहीं है, मंगल में शनि आना चोट लगने का भी योग बनाता है, लेकिन ये पारिवारिक वृद्धि को बढ़ा रहा है, घटनाक्रम कर रहा है, तो हमें लाभ जरूर होगा। तो इस तरह से आप भी अपनी जन्म कुंडली में फलादेश करें। तो आज का ये जो वीडियो था आपको कैसा लगा जरूर बताएं, अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।